दुनिया भर में महस साथ दिन में बाहुबली पार्ट टू ने 800 करोड रुपे की कमाई कर ली है जहां फिल्म को लेकर ओडियन्स का क्रेज कम नहीं हो रहा है वहीं स्टार कास्ट को लेकर भी लोगों में कुछ कम दिवानगी नहीं है तब ही तो बाहुबली के कैरेक्टर प्ले करने वाले प्रभास को अब तक करीब 6000 प्रपोजल्स मिल चुके है एक लीडिंग वेब साइट ने दावा किया है कि जब से प्रभास ने बाहुबली का रोल किया है उन्हें लगातार शादी के लिए प्रपोजल आ रही है अब तक उन्हें करीब 6000 लड़कियों ने शादी के लिए प्रपोज किया है लेकिन प्रभास ने फिलहाल इन सभी रिष्टों को ना कहकर थंदे बस्ते में डाल दिया है प्रभास जहां शादी के लिए 6000 प्रपोजल ठुकरा चुके हैं वहीं उन्हें लेकर खबरे हैं कि वो जल्द 14 साल छोटी लड़की से शादी कर सकते हैं दरसल प्रभास की फैमिली ने उनके लिए 24 साल की लड़की पसंद की है जो इंजिनिरिंग स्टूडिन्ट है बाहुबली दे बिगनिंग की रिलीज के बाद ही प्रभास की शादी की खबरे आने लगी थी लेकिन बाहुबली पार्ट टू की शूटिंग के कारण उन्होंने तब शादी से इंकार कर दिया था ऐसे में फिल्म के रिलीज के बाद अब एक बार फिर प्रभास की शादी पर कयास शुरू हो गए है अभी विडियो को लाइक करें, शेर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी नियूस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ, बाई बाई